Samsung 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 वेगाई दगिनम वेग तो ग्याइस कैसे हो आपके लिए फिर से एक नए वीडियो लेक्या गया हूँ राज की इस वीडियो में हम जो है finally और फिर एक हफ्ते पहले में एक वीडियो बनाइए थी दोनों वीडियो में आपको दिखा दे रहा हूँ एक विडियो बनाइए थी उसमें मैंने बताया था कि आपको जून के फर्स्ट भी क्ने मिलेगा और क्यों मिलेगा ? यह serial wise अपडेट दे रहा था और जून के फिस्ट मीग में देगा मैंने आपको बटाया था वह सच साबित हुआ मैंने आपको बताया था जन्वरी में ही मैंने बताया था कोई भी जो है YouTube पे नहीं बताया था कि आपको जो है मई में जो है अपडेट देखने को मिलेगा जून के फर्स्ट मीक में ही मुझे जो है Android 10 मिल चुका है Samsung Galaxy A20 में आज है हमारा 5 जून और हमें जो है ये 2-3 दिन पहले Android 10 हमारे स्मार्फोन में देखने को मिल गया है तो आईए हम अपने Samsung Galaxy A20 के जितने भी फीचर नए दिये गए Android 10 में उसको एक एक करके देखेंगे वीडियो में बने रहना प्रेंट तक क्योंकि वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाली है तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं उससे पहले आपको बतना चाहूंगा अगर आप हमारे चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस करिए चलिए दोस्तों आच वीडियो करते हैं यह हमारा Samsung Galaxy A20 आपको दिखा दे रहा हूं मैं यहाँ आप देख सकते हो वन यू आई वर्दन 2.0 दिखा रहा और यहां पर जो है Android 10 का वर्दन आ रहा इसे क्लिक करेंगे तो देख सकते हो फाली यहाँ पर Android 10 जो है मैंने अपने Samsung Galaxy A20 में अपडेट कर लिया है आप देख सक इसमें थोड़ी बहुत changing की गई है dark mode में आपको जो है थोड़ा सा color जो है adjustment किया गया है और इसमें आपको contrast भी थोड़ा high कर दिया गया है तो यही तो हमारे नए update में जो दूसरा feature निकल के आता है वो है full screen gesture आईए full screen gesture को हम देख लेते हैं यहाँ पे इक लिक करेंगे setting पे setting पे click करने के बाद यहाँ पे हम जाएंगे display के option पे तो देख सकते हो यहाँ पे हमें display का option दिख गया है और इसके बाद यहाँ पे आपको जो है नीचे चले जाना है और यहाँ पे navigation bar पे जाना है navigation bar पे आप जाओगे तो आपका यहाँ पे selected होगा navigation button और यहां से आप फुल स्क्रीन गेश्चर पर क्लिक करोगे, तो यह वाला ओप्सन आपको देखने को मिल जागा, यहां से स्लाइट करने पर, और अगर आपका यहां पर सेलेक्टेट रहेगा, नविगेशन बटन पर, तो इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा, आपको जैसे आप देख सकते हो, तो इस पर क्लिक कर दोगे तो यहन से बैक हो जाएगा, यहां से सकते हो, और जो हमारे तीसरा पीचर निकल्क आता है, वुहमारे बल्ढ़ कर आता है, तो यहां पर आपको जो हैब बैटरी में तो ग्राफ का अफ्शन दिया गया है, आपक देख सकते हो जो भी आपने यूज किया है बैटरी को उसका यहाँ पे ग्राफ दिखेगा तो यहाँ पे आप डीटेल जो है कुछ इंफार्मेशन ले पाओगे सहां कहां आपकी बैटरी जो है खर्च होई है तो यह भी एक निया फीचर दिया गया इसमें तो अगर बात करें कैमरे की तो कैमरा भी काफी स्मूथ कर दिया गया आप देख सकते हो गजब का काम कर रहा है कैमरा भी तो यहाँ पर हमारा पाँचवा फीचर निकल के आता है वह हमारा पावर आइकन यह पहले एंड़ोइड 9 में नहीं था एंड़ोइड 10 में जो हमें पावर का आइपोन देखने के मिल लाई वहाँ पर क्विक सेटिंग भी आपको देखने को मिल जाती है तो चट्वा फीचर हमारा निकल के आता है वह है ट्रैस फीचर फॉर कॉंटक्त तो जो भी आप कंटक्त सेब किये जागए अपने डिवाइस में वह जो है आप 15 दिन के लिए अगर आप करते हो तो 15 दिन के लिए वो ट्रेस में जाके सेव रहेगा आप उसको जो है फिर से रिस्टोर कर सकते उस कॉंटेक्ट को फंदे दिन के बाद आटमेटिकली डिलेट हो जाएगा तो अगर बात करें साथवें फीचर की तो यह साथवां फीचर निगल के आता हमारे माई गल कर दोगे तो टर्न ऑन रिसाइकल करने के बाद यहां पर देख सकते हो नो फाइल दिखा रहा है कोई तक मैंने डिलेट भी नहीं कि आ बएगा है तो इसको हम घ्लेक्त करेंगे यहां पर यहां पर आकर श्टोर हो गई है यहां से हम जो एक इस पर ग्लिक करेंगे तो क् करोगे यहां से फाइल हट गई है और फाइल देखेंगे तो आपको फाइल देख सकते हो बैक आ चुकी है गजब का फीचर दिया गया यह मतलब इसलिए दिया गया कि कोई भी फाइल अगर आप से पिर से आप उसको जो है रिस्टोर कर पाओगे यह जो है रिसाइकल विन में आपका जाके चीपा रहेगा और जो हमारा आठवा फीचर निकल के आता है वो हमारा आइकन और कलर को लेकर के तो आपको जैसा कि दिखाना चाहूंगा आप देख सकते हो पहले आप देख लो जो आइकन वगर आप देख पा रहा होगे थोड़ी सी चेंजिंग आई हुई है आइकन भी और कलर में कलर बगर भी चेंज हुए है आप देख सकते हो फोन भी काफी स्मूथ हो गया है अब जैसा कि देख सकते हो आपके सामने फॉन यह था हमारा आठवा फीचर सो नवा फीच यहां पे आप को देखने को मिल गया है यहां पर क्लिक करें तो देख सकते हो यहां पर यहां से आप जो इसको एनेबल कर सकते हो यूज ऑन हैंडडीड मोड़ यह भी गजब का फीचर दिया गया आपको और जो दस्वाँ फीचर निकल के आता है वो है हमारा Wi-Fi का QR कोड जैसे देख सकते हो यह हमारा Wi-Fi कनेक्टेड है आप इसमें क्लिक करेंगे अभी डिवाइस काफी अच्छा चला है और जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि Android 10 की वीडियो आपके लिए लाओंगा जो भी फीचर से रहेंगे सब कुछ बताऊंगा तो मैंने आपको जो है सारी फीचर दिखा दिये तो वीडियो अच्छी लिए की पीडियो को लाइक